अब टुदेंट क्लास लेवेल एकाउंट चप्टर नमर 16 डेप्रिसियर्शन से और आज मैं आपको बताऊंगा रिटेंड डाउन वेलू या भी डेमिनिसिंग बिलेंज मेथेड कोश्चन नमर 16 और टेकी गोईल बुक कोश्चन नमर 16 जिसमें डेमिनिसिंग बिलेंज मेथेड के जुरू आपको डेप्रिसिंग कैलकुलिशन करना है और मसीन अकाउंट तेयर करना है तो सबसे वहले कोश्चन देखिए कोश्चन है कोश्चन है कोश्चन नमर 16 जो कि केंदरी विद्दर समिती संस्तान की 2000 फोटे लेशन कोश्च असो का लिमिटेंट नेक मसीन खरता एक अप्रिल 2010 को तो लाग चालिस जार में और इसके 4000 रुपाय कैरेज और 6000 रुपाय इस्ट लेशन कोश्च जिस दिन खरिदा उसी दिन ये खर्चा किया गया है तोटल अप कोश्च मसीन का जो है 250,000 हो गया है और 1 जुलाई 2011 को दूसरी मसीन खरिदा 45,000 में और इसको साइज मरमत करवाया 25,000 रुपाय हैं कि टोटल अप कॉस्ट बन लाग रुपीज एक जुलाई को खरिदा गया और 1 जुलाई जैनुवरी 2013 इट डिसाइड़ तो सेल दा मसीनिटी बाट उन 1 अपर 2010 जो पहली मसीन जाने के बाट 20,000 लॉस्ट को बिचा जा रहा है इट बाट अनादर मसीन उसी डेट को 40,000 रुपाय में इसने दूसरी खरिदा कंपनी डिसाइड़ तो चार्ज करने के निर्ने लिया और रेटेंड डान वेलू मेथे रेटेंड डान वेलू मेथेड की साब से पिरपियर मस पिरपियर करना है तो कैसे करेंगे देखी नहीं है से सबसे पहले हम जो है मसीन खईदा गया है कब 1 अप्रेल 2010 को तैंटिकर देट 1 अप्रेल 2010 टू पैंक एकॉन मसीन खईदा गया एल लाग चालिस रुपए और टैन थावजान इसको पर एक्ष्टा खर्च कर दिया टोटल मसीन हो गया बन लैक फिप्टी थावजान लुपीस का इस सार कोई दूसरा और कुछ नहीं हो ला है तो डारेक इस साल के लाश्ट में यानिक पुटर करेंगे तो गया टैलिए Hebrews ये लाएँ वार्याश्ट कि शावसें मसीन खईदा गया धा टू लैक फोर्टी थावजान तो तो टयाल हो गया थोलैक फिप्ती थावजान अनुम्र तो टूलैक ठीड़ून भीजाूं के मुल्ट्ervices' 15% तो यह टोटल हो गया 37,500 टोटल डेप्रिसेशन चार्ज हो रहा है तो हमने फिल गए दिया 37,500 तो 2,500,000 में से 37,500 मायस करने का जो बच्चेगा उसको उम डालेंगे तो टोटल अमाउंट मायस कर दीजिए मसीन फिर्स्ट को निकालेंगे 250,000 में से 37,500 मायस कर देंगे तो बैलेंज बच्चेगा 0059 में से 7 गया 2,4 मिस 3 गया 1,2,12,500 अकाउंट क्लोज कर दे रहे हैं तो इस साल अकाउंट क्लोज हो रहा है 0010 910 3145 यह होगे 250,000 और यह होगे 250,000 एकाउंट क्लोज होगे फिर्स्ट अब यह जो बैलेंस है मैक्स टेल लेके आते हैं इनकी फिर्स्ट अप्रेट 2011 टू बैलेंस ब्राउट डाउंट 2,12,500 अब इसी साल दूसरी मसीन खरे दे गई थी एक जुराइत होजर 11 को 25,000 अब 25,000 अलग से कर्चा किया गया तो 1st July 2011 को टू बैंक अक्राउंट यह मसीन करता गया 75,000 और उस पर अलग से 25,000 जो है कर्च कर दिया टूटल मसीन का कॉस्ट हो गया 1 लेक रुपेज अब दो मसीन ही होगे अब 31st March 2012 को इसका कर दो मसीन है सबसे वहले मसीन फर्स्ट दूसरे नमबर पर मसीन फर्स्ट का टैप्रिस्ट बैलेंस था 2,12,500 x 15 जिसको कैल्कुलोट कीजिए तो इसको कैल्कुलोट करके आ गया 31,875 रुपेज अब इसी डेट को सेकेंड मसीन का कैल्कुलोशन करेंगे सेकेंड मसीन है 1,00,000 x 15,100 अब क्योंकि खरिदा गया 1 जुलाई को तो एक अप्रेल मैंने सुरू होता है एक जुलाई को खरिदा गया तो टोटल टैप्रिस्ट चार्ज हो रहा है इसमें 9 मैंन का 9 x 12 तो इसको 0 से 0 कर दिया है अब इसको जो है आड करती जीए तो यह आड करने के बाद टोटल टैप्रिस्टेशन आ रहा है दोनों मसीन का टोटल आड करके 43,125 आप दोनों का बैलेंस मानस कर दीजिए जो बचेगा वोगा बैलेंस करेंट आड करेंट आड मसीन फर्स्ट में मानस होगा 31,875 तो इसका मसीन फर्स्ट का जो बैलेंस बच रहा है यह बैलेंस बच रहा है मानस करके 1,80,625 और मसीन टू का कल्कुलेट करते हैं 1,00,000 में से मानस हो रहा है 11,250 तो इसका बैलेंस बच रहा है 5, 7, 7 में से बन गया 8, 8,750 इसको एंटर करते हैं पर मसीन फर्स्ट का बैलेंस है 1,80,625 और मसीन 2 का बैलेंस है 1,80,750 टूटल कर जीएगा बैलेंस टूटल बच रहा है 2,69,375 और इसको टूटल कर जीए टूटल इसका आ रहा है पूटल आट करेंगे दोनों साइट का तो यह राग 3,12,500 तो इधर भी आ जाएगा 3,12,500 अब तीन साल करने के लिए थार्ड इयर में आते हैं सबसे बारेंस टेस्ट पर करते हैं फज जोड़ाई 2012 टू बैलेंस बेटी मसीन फर्स्ट का आए 1,80,625 और मसीन 2 का आए 88,750 अब इसी साल कह रहा है कि मसीन को बेचा गया फर्स्ट अप्रेल जो खरीदा गया था उस मसीन को बेचा गया फज जनवरी को तो फज जनवरी को एक और मसीन खरीदा भी गया है तो जो खरीदा भी इसके एंटिपार कर देंगे हमें पर टू बैंक अकाउंट जो मसीन खरीदा गया वो खरीदा गया फोर्टी थाउदन मेंस है इसको टोटल कीजी यह आ गया तो लाग सिस्टी नाइन थाउदन त्रीहंड़ सेवन्टी फ मसीन फर्स्ट का हम डेपिसिशन निकालेंगे मसीन फर्स्ट का बैलेंस बचाता बहल लाग एट्टी थाउदन सिक्सेंड़ फिपाइब 15 परसंट का डेपिसिशन चार्ज होगा नाइन मंत के लिए क्योंकि जन्वरी में बेचा जा रहा है तो टोटल डेपिसिशन चार्ज की मानस का देते हैं तो मसीन जो बच रहा ही है 503061 बच रहा है जिसको 20,000 के लॉस पर बेचा गया है तो कितने ही बेचा गया है 50304 बच रुपी में जिसको बेचा गया है जिसने रुपी में बेचा गया है उसको मैं एंटर कर देंगे आपर बाई बेंक अकाउंट 140305 और उसके बाद उसी डेट को हम टास्वर रहा देंगे प्रॉपीटन लॉस अकाउंट क्योंकि क्या हो रहा है लॉस हो रहा है 20,000 का तो अब लास्ट में जागे 31st 313 को हम डेप्रिसिशन कल्कुलेट करेंगे डेप्रिसिशन मसीन फर्स्ट का डेप्रिसिशन कल्कुलेट किया में 20,320 अब मसीन 2 का डेप्रिसिशन चार्ज कीजिए मसीन 2 बचाज बैलेंस 88,750 इसका जो डेप्रिसिशन चार्ज हो रहा है तो मसीन 2 पर अगर डेप्रिसिशन निकालेंगे तो निकालेंगे तो अगर डेप्रिसिशन निकालेंगे तो निकाल आए 13,312 और मसीन 3 का डेप्रिसिशन नाया 1500 तो टोटल अब डेप्रिसिशन निज फेटी 5,132 अब कल्कुलाट करेंगे इस टेट को बैलेंस चीडिए परला मसीन पूरा प्रेश दिया गया तो मसीन 2 का जो बैलेंस आ रहा है मसीन 2 का बैलेंस था 38,750 उसमें 13,312 को मानस कर देंगे तो बैलेंस बचेगा 75,438 और मसीन 3 40,000 का 1500 का डेप्रिसिशन चार ज़ा रहा है तो यह बैलेंस बचेगा 38,500 तो टोटल आ गया 1,13,938 रूपीज आकाउंट को गर क्रोस करते हैं तो आकाउंट क्रोस करने कितना जागा है हम पर 3,9,375 तो इदर वी अगा 3,9,375 यह अकाउंट क्लोस हो गया सिंपल वे में मसीन अकाउंट आप 3 एर्स तेंक यू प्रत्स पोग प्राम